नमस्कार, स्वागत है आपका एक और नए वीडियो में। आज के इस वीडियो में मैं आपके लाया हूँ essay on Mary Kom in Hindi. तो इस वीडियो को पूरा लास्ट तक जरूर देखना। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। भूमिका। Mary Kom भारत और दुनिया की एक जानी मानी महिला मुक्केबाज हैं। उन्होंने अपने लगन और मेहनत के द्वारा इस बात को साबित किया है कि महिलाएं पुरुषों से किसी भी क्षेत्र में कम नहीं हैं। Mary Kom हमारे लिए प्रेरणा की स्रोत हैं। उन्होंने इस बात को साबित किया है कि अगर आपके अंदर प्रतिभा है और आप चाहे कितना भी गरीब हो, आप आसानी से अपने जीवन के लक्ष्य को प्राप्त कर सकते हैं। लेकिन इसके लिए हमें रात दिन कठिन संघर्ष और मेहनत करना होगा, तभी जाकर हम सफलता के उच्च शिखर पर पहुंच पाएंगे। Mary Kom भारत की पहली महिला मुक्केबाज है जिन्होंने पांच बार वर्ल्ड महिला मुक्केबाज का खिताब अपने नाम दर्ज किया। Mary Kom का जन्म और परिवार। Mary Kom का जन्म 1 मार्च उन्नीस सौ तिरासी को मणिपुर के कंगथेई में हुआ था। Mary Kom का पूरा नाम चुगिंगजांग Mary Kom हंगटे है। उनके माता-पिता झूम के खेत में काम करते थे। वे लोग बहुत गरीब थे। इनके माता-पिता का नाम मांगते तोपा कॉम और मांगते आखाम कॉम है। उनके घर में चार भाई बहन हैं। बहनों में सबसे बड़ी Mary Kom है। बचपन से ही इन्हें अपने जीवन में काफ़ी संघर्ष करना पड़ा। Mary Kom की शिक्षा। इन्होंने अपनी प्रारंभिक शिक्षा Loktak Christian model high school से की, जहां से उन्होंने छठवीं की परीक्षा पास की। इसके बाद आठवीं कक्षा की पढ़ाई के लिए संत जेवियर कैथोलिक स्कूल चली गई, जहां से उन्होंने आठवीं की परीक्षा को पास किया। इसके बाद नौवीं और दसवीं की पढ़ाई के लिए आदिम जाति हाई स्कूल चली गई, लेकिन कुछ कारणों से वह अपना पढ़ाई पूरा नहीं कर सकी और पढ़ाई को उन्होंने बीच में ही छोड़ दिया। इसके बाद उन्होंने अपनी आगे की पढ़ाई नेशनल ओपन स्कूल लर्निंग के माध्यम से पूरी की। इसके बाद उन्होंने अपना ग्रेजुएशन चुराचांदपुर कॉलेज से पूरा किया, जो मणिपुर की राजधानी इम्फाल में स्थित है। Mary Kom की शुरुआती करियर। बचपन में ही Mary Kom को खेल कूद में बहुत ज़्यादा रुचि थी। स्कूल के समय में वह फुटबॉल खेलना बहुत अधिक पसंद करती थी।
और बॉक्सिंग से उनका दूर दूर तक कोई नाता नहीं था। लेकिन उन्नीस में डिंगको सिंह नाम के बॉक्सर ने एशियन गेम में गोल्ड मेडल जीता, जिसके बाद उन्होंने अपने मातृभूमि को चूमा और गांव में लोगों ने उनका जोर शोर से स्वागत किया। इसका Mary Kom के दिमाग पर काफ़ी गहरा प्रभाव पड़ा और उन्होंने ठान लिया कि वह अपने जीवन में बॉक्सर बनेंगे। और आज Mary Kom विश्व स्तर की बॉक्सिंग खिलाड़ी है। उन्होंने कई प्रकार के चैंपियनशिप का खिताब अपने नाम दर्ज किया और देश का नाम रोशन किया। उपसंहार। यकीनन Mary Kom का जीवन संघर्ष से पूरी तरह से भरा हुआ है, लेकिन उन्होंने अपने मेहनत और पैशन के द्वारा अपने लक्ष्य को प्राप्त किया है। इसलिए हमें उनके जीवन से इस बात की सीख मिलती है कि संघर्ष से कभी भी घबराना नहीं चाहिए और संघर्ष के बाद ही हमें सफलता प्राप्त होगी। इस बात को Mary Kom ने साबित किया है। इसलिए आइए हम इस महान व्यक्तित्व को सत सत नमन करें और उनके द्वारा सिखाए गए पद चिन्हों पर चलने का प्रयास करें। तो उम्मीद है ये छोटा सा इन्फॉर्मेशन आपको पसंद आया होगा। पसंद आया तो इसे लाइक करें, शेयर करें। अगर कोई सवाल या सुझाव हो तो नीचे कमेंट करके हमें बता सकते हैं। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। Good bye.